हेलो फ्रेंड्स, मैं किशन स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल vikalp alpha classes में। यहां पर आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं एक ही बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज, जिसमें मेरा पहला लेक्चर हुआ है जीएस से संबंधित भारत की मौद्रिक नीति के बारे में। भारत की मौद्रिक नीति में हम ये देख सकते हैं ये छः पॉइंट मुख्य है। नंबर एक bank rate, नंबर दो repo rate, नंबर तीन reverse repo rate, number चार मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी यानी msf, नंबर पाँच है नगद आरक्षित अनुपात यानी कैश रिजर्व रेशियो, और जो छठवां महत्वपूर्ण पॉइंट है वो वैधानिक तरलता अनुपात स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। इन छह पॉइंटों के ऊपर पूरी की पूरी भारत की मॉनेटरी पॉलिसी डिपेंड करती है। इसी छः पॉलिसी इसी छः पॉइंटों को जैसा कि हम आप सामने देख रहे हैं, इसी छः पॉइंटों के ऊपर इसका एक एक परसेंट घटना बढ़ना पूरे मार्केट के लिए बहुत ही बड़ा चेंज साबित हो सकता है। जैसे आ, पहला पॉइंट है bank rate. जैसा कि आपको पता है, चाहे वो एक संस्था हो या कोई व्यक्ति हो, उसके परिवार हो या कोई देश हो, कोई कितनी भी बड़ी संस्था क्यों ना हो, उसका धन की जो धन की जो मात्रा होती है वो एक निश्चित होती है। जब उसको एक निश्चित मात्रा से अधिक धन की जब आवश्यकता पड़ती है तो वो स्वाभाविक है कहीं ना कहीं से उधार लेगा। उसी प्रकार व्यापारिक और वाणिज्य बैंकों द्वारा यही नियम अपनाया जाता है। व्यापारिक और वाणिज्य बैंक जो कैश उधार लेती है वो आर बी आई से लेती है। आर बी आई से जब दीर्घकाल के समय के लिए जब कोई उधार लिया जाता है तो bank rate के हिसाब से लिया जाता है, जिसपे जिसको अभी करंट में bank rate six point one five percent चल रहा है repo rate. जब यह उधारी आर बी आई द्वारा दो से चौदह दिन के लिए दी जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं bank rate में उधारी दीर्घकालिक समय के लिए दी जाती थी, लेकिन repo rate में उधारी दो से चौदह दिन के लिए दी जाती है। यह बहुत ही अल्पकालीन अल्पकालीन समय के लिए दी जाने वाली आर बी आई द्वारा एक ऋण की सुविधा है, जिसके जिसमें अभी प्रेजेंट में जो रेपो रेट्स की जो दर है five point nine zero percent है। और रिवर्स repo rate, जब बैंक उधार देती है तब तो repo rate लगाती है, और जब वही बैंक आर बी आई बैंक जब उधार अपने व्यापारिक और वाणिज्य बैंकों से लेती है तो वो रिवर्स repo rate यानी कि उधार जब लेती है तो उसको रिवर्स repo rate बोलते हैं, जिसका अभी फिलहाल में जो प्रतिशत चल रहा है three point three five percent. M S F rate यानी कि marginal standing facility, M S F rate एक प्रकार की आपातकालीन सुविधा होती है। जब कभी बहुत ही अल्प समय यानी कि एक दिन के लिए किसी व्यापारिक और वाणिज्य बैंकों को उधार की जरूरत पड़ती है, बहुत ही इमरजेंसी क्रिटिकल कंडीशन में या कोई इमरजेंसी आपातकालीन स्थिति में जब किसी व्यापारिक और वाणिज्य बैंकों को आवश्यकता होती है धन की, तो वो msf यानी कि मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी की सुविधा के द्वारा लेता है, जिसकी वर्तमान में रेट है six point one five percent. नगद आरक्षण कैश रिजर्व रेशियो, जितने भी व्यापारिक व वाणिज्य बैंक हो उनको अपनी कुल संपत्ति का एक निश्चित अनुपात के रूप में आर बी आई में एक कोष के रूप में रखना पड़ता है, जिसको बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो। यह रेशियो बदलता रहता है, लेकिन फिलहाल में जो रेशियो आप देख रहे हैं four point five zero percent है। वैधानिक तरलता अनुपात मतलब statute liquid ratio, statute liquid ratio जितनी भी व्यापारिक वाणिज्य बैंकों का एक नियम होता है, वो अपने कुल संपत्ति का एक निश्चित अनुपात अपने पास तरलता के रूप में रखते हैं, जिसको बोलते हैं हम वैधानिक तरलता अनुपात। और इसके ही जो अभी फिलहाल में जो प्रतिशत है वो अठारह पॉइंट जीरो जीरो परसेंट है। ये जो आप आंकड़े देख रहे हैं ये अभी प्रेजेंट के आंकड़े हैं और साथियों ये आंकड़े बदलते रहते हैं क्योंकि साल में चार बार तो बदलने ही बदलने हैं, उसके अलावा ये आठ बार भी बदल सकते हैं। और ये छः के छः जो पॉइंट आपको हम सामने दिखा रहे हैं, इनके ऊपर पूरा का पूरा मार्केट, शेयर बाजार और सरकार जितनी भी महंगाई, कितना धन छापना चाहिए, बाजार में तरलता का अनुपात कितना होना चाहिए, बाजार में से कितना तरलता कम करनी चाहिए, सब इसी के ऊपर डिपेंड है। अगर जैसा कि आप देख रहे हैं बाजार में कितना सरकार द्वारा लोन बांटा जाना चाहिए, सब इस अगर जैसा कि आप देख सकते हैं अगर रेपो रेट्स रेपो रेट्स हो या bank rate हो, इनकी अगर दर गिरती है या ये मान के चलो पाँच पॉइंट नाइन जीरो परसेंट से कम पे जाती तो इसका मतलब ये होगा कि बाजार में लोन पहले के अपेक्षा और ज़्यादा जाएगा। और ज़्यादा जाने से होगा क्या, लोग बाग को ई एम आई पे ई एम आई पे फर्क पड़ेगा, कम कम ब्याज पे पैसा मिलने लगेगा, जिससे बाजार में क्या होगा, लोन लोग ज़्यादा लेने लगेंगे। और यही अगर जो दर five point nine zero percent की अगर ये ऊपर जाती तो इससे ये होगा लोन होगा महंगा। लोन महंगा होने से बाजार में लोग जो व्यक्ति बैंक से लोन लेने जाते हैं वो कम लेंगे पहले की अपेक्षा, because इसमें क्या हो गया, ई एम आई की जो किस्तें आती थी उसमें रेट बढ़ के आएगी, जब लोन के ब्याज के रूप में ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा तो लोग लोन का इस्तेमाल कम करेंगे। इसलिए इन जो छः के छः पॉइंट जो हम आपको बता रहे हैं, ये छः के छः पॉइंट पूरे के पूरे अर्थव्यवस्था की एक रीढ़ की हड्डी की तरह मान सकते हैं। पूरे के पूरा बाजार, पूरा सरकार, महंगाई, बाजार में तरलता क्या होनी चाहिए, इसकी इन्हीं छः पॉइंटों पर निर्भर करती है। नमस्कार सर।